नरेंद्र मोधी मन की बात कारे करम न द्वारा एक खास विशय उपर वाद करवामा आवी त्यारे विविद विशय उपर वाद करता देश ना नागरी को साथे जूडाया औने साथे साथे ग्रही मंत्री अमिन शीहपण कोलकाता माटे निकडी गयाचे जा तेमना एजन्डामा भाजपनू रास्टिय सभ्यपत अभ्यान शरू करवानू पन समाविस्ताईच आउपरांथ शाव भारत बांगलादेश बॉडर पर नवा पेसंज टर्मिनल नूपनुद घाटन करशे अनि जारे बड़ा प्रधान नरेंद्र मोधी नों आएक सो पंदर मों नरेंद्र मोधी मन की बातनों कारेक्रम युजाओ तेनी अंदर घणा विशय उपर अलग-अलग वात करवा मावि बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा मैं देश का पहला प्रधान नुत्री हूँ जिसे इस पवित्र भूमी की मिट्टी को अपने मस्तक से लगाने का सवभाग मिला उसक्षान मुझे ना सिर्फ स्वतंत्रता संगराम की शक्ती मैश्यूस हुई बलकि इस धर्ती की शक्ती से जुड़ने का भी अवसर मिला मुझे एसास हुआ कि कैसे एक संकल्प को पुरा करने का साहस देश की करोड़ों लोगों का भाग्य बदल सकता है साथियों, भारत में हर यूग में कुछ चुनोतियां आई ही और हर यूग में ऐसे असाधनन भारतवासी जन्में जिनों ने इन चुनोतियों का सामना किया आज की मन की बात में मैं साहस और दुर्दरश्टी रखने वाले ऐसे ही दो माहन नयकों के चर्चा करूंगा इनकी 150 वी जन्मजेंति को देश ने मनाने का निश्य किया है 31 अक्तुबर से सरदार पटेल का 150 वी जन्मजेंति का वर्ष शुरू होगा इसके बाद 15 नवंबर से भगवान बिर्सा मुंडा का 150 वा जन्मजेंति वर्ष शुरू होगा इन दोनों महापुरुष ने अलग-अलग चुन्योतियां देखी लेकिन दोनों का विजन एक था देश की एक था साथियों बीते वर्षों में देश ने ऐसे महान नायक नायकाओं की जन्मजेंतियां को नई उर्जा से मना कर नई पीढ़ी को नई प्रेणा दी है आपको याद होगा जब हमने महात्मा गांदी जी की एक सो पचासवी जन्मजेंति मनाई थी तो कितना कुछ खास हुआ था नियूर्क के टाइम स्क्वेर से आफरिका के छोटे से गाउं तक विश्व के लोगों ने भारत के सत्य और अहिंसा के संदेश को समझा उसे फिर से जाना उसे जीया नवजवानों से बुजुर्गों तक भारतियों से विदेशियों तक हर किसे ने गांदी जी के उपदेशों को नए संदर पे समझा नई वैश्विक परिस्तितियों में उने जाना जब हमने स्वामी विवेकानन जी की एक सो पचासवी जन्म जन्ति मनाई तो देश के नवजवानों ने भारत की आध्यात्मिक और सांसकुर्टिक शक्ति को नई पारिभाशाओं में समझा इन योजनाओं ने हमें एह एहसास दिलाया कि हमारे महापुरुष अतीत में खो नहीं जाते बलकि उनका जीवन हमारे वरतमान को भविश्य का रास्ता दिखाता है साथियों सरकार ने भले इन महान विभुद्यों की एक सो पचासवी जन्मजेन्ति को राष्टिय स्तरप्र मनाने का निर्ने लिया है लेकिन आपकी सहभागीता ही इस अभियान में प्राण भरेगी इसे जीवन्त बनाएगी मैं आप सभी से आगरे करूंगा कि आप इस अभियान का हिस्षा बने लोहपुरू सरदार प्रटेल से जुड़े अपने विचार और कारियर हैस्टेक सरदार 150 के साथ साजा करें